नमस्कार दोस्तो मैं मुकेश सर्मा और आप देख रहें मुकेश्रक्ट चैनल दोस्तो आज हम बात करेंगे solar invader कितने प्रकार के होते हैं solar invader के क्या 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 होते हैं और solar invader हमें किस हिसाब से लेना चाहिए कौन से solar invader लेना चाहिए off-grade, on-grade, hybrid इन तीनों में क्या अंतर है उसके बारे पूरी detail जानेंगे यहां पर जान लेते हैं सबसे पहले on-grade solar invader के बारे में जैसे कि मैंने बताया तीन तरह के solar invader होते है on-grade, off-grade और hybrid जो कि यह बहुत लेने नई टेक्नलोजी है तो on-grade जो solar invader होता है वो solar invader वहां लगाई जाते हैं जहां पर के साथ में type करके बिजली को लेने और बेचने के लिए एक agreement sign करना होता है उसके बाद तो वहां पर आपको on-grade solar invader की जरुद पढ़ती है क्योंकि आपको light government को बेचनी होती है और government से light को लेना होता है खरिदना होता है तो वहां पर आपको solar on-grade invader की जरुद होती है अब solar on-grade invader क्या काम करता है कैसे करता है जैसे कि 2 kilowatt के आपके solar invader लगा हुआ है 2 kilowatt का solar system लगा हुआ है आपका और अगर घर का load 1 kilowatt चल दा है तो यहां पर आपका invader क्या करेगा DC voltage को AC में convert करके वह घर की supply को चलाता रहेगा और जो बच्चीवी light को हो वो gate में वापसी बेशता रहेगा और जो एक meter होता है smart meter लगा होता है उस meter में वो canvasion आती रहती है कितने unit इसने save हो चुकी है कितने unit save कर दी है तो जो DC voltage बनाता है solar system उसको AC में convert करके वो घर का load चलाता है प्लस आप gate को जो बात आती है कि क्या backup हम इसमें चला सकते हैं इसमें आप battery नहीं जोड सकते और इसमें आप कोई भी backup नहीं चला सकते जब grade में supply आती है तभी यह काम करता है तभी आपके घर के load को चलाएगा otherwise आपके घर का load भी बंद हो जाएगा जैसे ही light चली जाती है grade से light चली जाती है तो on-grade solar system सिर्फ वहीं काम करता है जब ही काम करता है जब grade में supply आती है otherwise वो काम करना बंद कर देता है अब बात करते हैं off-grade solar inverter के बारे में जो off-grade solar inverter होते हैं यह हैं बहुत ही ज़्यादा यूज में होने वाले solar inverter होते हैं क्योंकि जहाद पर यूज off-grade solar inverter का ही रहता है जो छोटे unit होती है जैसे कि सपोज कि ये electricity bill को save करने के लिए बचत करने के लिए जो setup लगा जाते हैं छोटे setup लगा जाते हैं वहाँ पर off-grade solar inverter का ही यूज होता है जैसे कि सपोज कि ये एक किलो वाट का कहीं solar inverter लगा हुआ solar system लगा हुआ है वहाँ पर क्या होगा कि off-grade solar inverter लगाए जाएगा क्योंकि घर के लिए या office के लिए वहाँ पर backup की ज़रोद होती है जब grid से मैं supply नहीं रहती है तब वो backup भी लेना होता है backup की ज़रोद होती है तो वहाँ पर off-grade solar inverter से क्या बैटरिया चार्ज होती है और backup मिलना सुरू होता है यहाँ पर पता लग गया होगा कि आपको solar off-grade system off-grade inverter से हम backup ले सकते हैं और उसमें battery को जोड़कर battery के साथ में हम connect करके solar से और battery से दौनों से हम 24 गनते backup अपना बना सकते हैं सपोज कि यह एक किलो वाट का आपने off-grade solar system लगा हुआ है और चार आपने battery लगा रखे हैं या दो battery लगा रखे हैं अपने backup के हिसाब से आपको कितना backup चाहिए तो उसी हिसाब से आप battery कनेक कर सकते हैं 12V और 24V panel भी 12V और 24V दोनों में उपलब्द हैं और battery भी आप उसी हिसाब से बड़ा गटा सकते हैं कि आपको कितना backup चाहिए तो यहाँ पर off-grade solar inverter का काम सिर्फ वही है solar panel से light को DC light को convert करके AC में inverter के द्वारा वो घर की supply को चला दे पिलस जो battery को charge करने के लिए बारे बोर्ड supply की जरूद होती है वो DC voltage battery को देकर battery को भी charge करता रहे तो यह सब चीज़ है यह off-grade solar inverter में काम आती हैं और काम करता है और solar inverter इस हिज़ाब से काम करता है battery को चार्ज करेगा पिलस आपके घर की supply को भी चलाएगा automatically और कितनी save उसने electricity की और क्या उसकी पूरी performance उसमें दिखती भी है और पूरी performance उसमें यह so होती है अब बात कर लेते हैं जो latest technology है hybrid solar inverter इसका क्या काम होता है hybrid solar inverter नई technology है और कुछी कंपनियां इसमें आई होई हैं और कुछी कंपनियां अभी hybrid solar inverter बना रही है जो hybrid solar inverter होता है वो इन दोनों जो option है on grid solar inverter और off grid solar inverter इन दोनों का एक solution है मतलब कि आपको अलग अलग inverter न लेकर एक ही inverter को आप दोनों काम कर सकते हैं अगर आपका system on grid solar system लगा हुआ है और या आपका off grid solar system लगा हुआ है उसको आप convert करना चाहते है on grid solar system में तो आपको यहाँ पर inverter चेंज करना पड़ता है जो कि काफी अच्छी cost का होता है तो वो यहाँ पर क्या होगा कि आप hybrid solar inverter लगा लेते हैं तो वो दोनों काम करेगा जो कि on grid solar system का भी काम करेगा off grid solar system का भी काम करेगा आप इसके साथ में बेंटिक कनेक करके घर के लोड को भी आप चला पाएंगे जैसे कि आपने on grid solar system लगाया पांच किलो वाट का आपकी जो बची हुई लाइट है सबोज कि ये 2 किलो वाट आपकी लाइट बच रही है और grid को सप्लाई हो रही है और light चली जाती है तो उस condition में क्या होगा आपकी cut हो जाती है light आपकी घर का backup बंद हो जाता है खतम हो जाता है तो यह जो hybrid inverter है ये आपकी घर की जो बेंट्रिया है उनको भी चार्ज करता रहेगा जो आपने बेंट्रिया लगाई है backup के लिए उनको भी चार्ज करेगा गर की light को भी चलाएगा और बची ग्रीड में सप्लाई को भी बेचेगा ये इस hybrid solar inverter का काम होता है जो hybrid solar inverter होते हैं आपको काफी अच्छे hybrid inverter होते हैं और इन दो दोनों solar inverter के मुकाबले off-grid और on-grid के मुकाबले भी थोड़े महेंगे होते हैं क्योंकि नई technology है और कुछ महेंगे भी होते हैं तो अगर आपको कुछ question है तो आप comment box में जाकर पूछ सकते हैं तो दोस्तों चले चलते हैं मिलते हैं अपनी next video में तब तक के लिए नमस्कार